आस्ट्रेलिया से मम्ता गुपता हर वर्स छट के मौके पर आती हैं दरसल मम्ता गुपता जो आनाबाद की रहने वाली है और आस्ट्रेलिया में रेटे हुए दो दशक से अधिकाव समय वीद क्या है लेकिन इस बार मम्ता गुपता की भावी जुहे गुपता और मामा त्रि मुझते लिया चली जाओंगे विदेश में रहने के बावजूद भी महापर्व छट हम लोगों को अपनी संस्कृति से जोड़े रख रही है छट को लेकर के हमेशा आस्ता और उल्लास बना रहता है कि चाथ पूजा यह तेल करने आई हैं को सिस करते हूं एवरी एर मैं आओं चाथ कि मौके पर बहुत ही माहान पर इस इसली भी हार में बहुत ही धूमदाम से चेतरीके से मनाया जाता है अब घर में होता है तो बात ही कुछ अलग होती है चाथ की तो अब प्रतिवर्स जब भ जाता है तो नहीं आपाती है इचा रहती है कि मैं जरूर करो दूब है इस या बादी अच्छा लगता है लुगत वे घृड़ हो गया है वहां वहां भी कुछ लोगा आप सभी जवाब करने लगें इवन पर्थ में भी मेरी स्वेंड लोग करती है बर यहां की बात अलग ह है यहां जब आप अंदर से फील करते हो कि यह पूजा है वहां भी लोग करते हैं तो अच्छा लगता है यह मेरी भावी कर रही है और मेरे मामा जी है जोगी पटना से आए हैं यह एंटी डॉक्टर तो देखें ममता गुपता जो की छट को लेकर के एक का उनके एदर एक उल की चट पर्व कर रही है और इसके बाद ही आव वो दुबारा ऑस्ट्रेलिया वापस ले जाएंगी अलाकि चट के लिए यहां पर आए हैं और अलाकि ममताई नहीं और तमाम लोगों के बीच चट की एक विशेश महत्ता है तो चट करने ऑस्ट्रेलिया से यहां पहुंचे है ममता और उनका कहनाई की भाभी चट इस बार कर रही है और उनके एक विशेश महत्ता है और इसी विशेश महत्ता के चलते वो आस्ट्रेलिया से खिचिच चली आती है और दो दश्रक से ज़्यादा का समय हो गया उने ऐस्टेलिया में लेकिन जब छट की बात आती है तो वो वापस भारत आती है हलागे इस पर्व करने के बाद वो दुबारा ऐस्टेलिया चली जाएंगी हलाकि देखा जाए तो देखे छट को लेकर के कुशेश मता हर किसी के दिल में और अब तो बिहारी नई तमाम जगए छट को सेलिबरेट किया जा रहा और विदेशों में भी तमाम लोग इसे सेलिबरेट करते हुए नजर आते हैं